ये आप लोग जो देख रहे हैं, ये मलाई है। तो इस malai se ghii कैसे बनाते हैं, ये सब मैं आपको अपने इस ब्लॉग में दिखाने वाली हूँ। इसीलिए आप मेरा ये ब्लॉग पूरा वॉच करिए। घी निकालना बहुत ही आसान है, लेकिन कुछ टिप्स ऐसे आप जानिए मेरे इस ब्लॉग में जो बहुत ही आसान तरीके से घी निकालेंगे और ढेर सारा घी भी बनके तैयार होता है। इन सर्दियों में इस तरीके से घी निकालना थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन इस मुश्किल को मैं आसान करने वाली हूँ, इसीलिए आप लोग पूरा ब्लॉग वॉच करिए। तो चलिए मैं आपको बताना शुरू कर रही हूँ। सर्दियों में जो है घी निकालना थोड़ा मुश्किल होता है। पहले आप उस मलाई को मलिए, फिर मक्खन निकलता है। तो मक्खन से जब घी बनाएंगी तो बहुत सारा घी इकट्ठा हो जाता है, इसीलिए इस तरीके से मैं घी बनाती हूँ। तो सबसे पहले मलाई को मैं फ्रिज से बाहर निकाल दी थी ताकि वो नॉर्मल हो जाए। उसके बाद जिस बर्तन में मैं घी बनाऊंगी उसी बर्तन में इस मलाई को डाल दी हूँ और इसे हाथों से फेंटूंगी, क्योंकि सर्दियों में फेंटने के बाद जब पानी मिलाते हैं तो जल्दी से मक्खन इकट्ठा नहीं होता है। लेकिन मैं आपको कुछ टिप्स बताने वाली हूँ जिससे फटाक से malai se makkhan बन जाएगा और उसके बाद झटपट घी बनके तैयार होगा। इस तरीके से हाथों से पहले इसको मलिए, इसमें पानी वगैरह कुछ नहीं मिलाई हूँ। जब ये अच्छे से मल के एकदम बढ़िया सा खिल जाता है, ये देखिए कैसे एकदम फूल की तरह हो गया है, एकदम सॉफ्ट हो गया है। इसी जो है समय हम इसमें पानी मिलाएंगे। पानी भी एकदम नॉर्मल होना चाहिए, फ्रिज का ठंडा पानी नहीं मिलाएंगे, क्योंकि गर्मियों में जब घी मलते हैं तो फ्रिज का ठंडा पानी मिलाते हैं। वही तरीका है कि ठंडा पानी मिलाने से जल्दी मक्खन नहीं इकट्ठा होता है। तो बस यही टिप्स है जो मैं आपको बता रही हूँ। जिस कटोरे में मलाई था उसी में मैं नॉर्मल पानी डाल के इस कढ़ाई में पानी डाली हूँ। अब पानी के साथ इसे मलूंगी, बस तुरंत झटपट जो है देखते ही देखते ये घी इकट्ठा, मलाई इकट्ठा हो जाती है, मक्खन बनके तैयार हो जाता है। इस तरीके से देखिए झटपट कैसे जो है मलाई में मक्खन इकट्ठा हो गया है। तो है ना बिल्कुल आसान तरीका। कभी भी सर्दियों में ठंडा पानी नहीं मिलाना चाहिए, ठंडा पानी मिलाने से जल्दी से नहीं गुलियाता है। ये देखिए कितना जल्दी फट से जो है मलाई का मक्खन बन गया है, बाकी उसका पानी छोड़ दिया है।
इसी तरीके से मलते रहिए तो झटपट मक्खन बन जाता है। बाकी बहुत सारे लोग बस इसी तरीके से मलाई को कढ़ाई में रख देते हैं घी निकालने के लिए। वो भी तरीका होता है, लेकिन उससे क्या होता है कि घी बहुत ज़्यादा नहीं इकट्ठा होता है। इस तरीके से निकालेंगे तो घी बहुत सारा हो जाता है। ये देखिए कितना बढ़िया सा मक्खन बन के तैयार हो गया है। अब इसमें जो ये छाछ है इसको हम निकाल देंगे। फिर उसके बाद उसी कढ़ाई में घी तैयार करेंगे। ये देखिए ये मट्ठा है। इस मट्ठे को भी हम चाहें तो यूज कर सकते हैं। इसमें नमक, काला नमक और चीनी मिला के इसको पिया जा सकता है। तो चलिए अब इस मक्खन को गैस पे रख ले रही हूँ। और आप एक और तरीका जानिए। देखिए मैं कढ़ाई में मक्खन रखी हूँ, मैं इसे एक बार भी नहीं चलाऊँगी, बस हाई फ्लेम पर मैं स्टार्टिंग में रखी हूँ। ये ज़रा भी नहीं लगेगा नीचे, कोई पकड़ने वकड़ने का चक्कर नहीं रहता है, इसे चलाने की ज़रूरत नहीं है। अपने आप ये आँच से जो है घी तैयार हो जाएगा। देखिए धीरे धीरे करके किस तरीके से घी बन रहा है, आप लोग देख रहे होंगे। मैं इसे एक बार भी नहीं चलाई हूँ, इसे चलाने की ज़रूरत ही नहीं है। बिल्कुल आसान तरीके से, और घी भी बहुत सारा इकट्ठा होता है। तो देखिए कैसे धीरे धीरे जो है जैसे जैसे आँच लग रहा है घी बनता जा रहा है। तो है ना बिल्कुल आसान तरीका। इसी तरीके से आप लोग भी malai se ghi बनाइए, झटपट बनके तैयार हो जाता है बहुत ही आसान तरीके से। देखिए यहाँ पर किनारे कढ़ाई में थोड़ा लग रहा है, इसीलिए मैं गैस का आंच एकदम धीमा कर दूंगी। मुझे थोड़ा और पहले ही धीमा कर देना चाहिए, लेकिन मैं ध्यान नहीं दी। आप लोग जब आंच थोड़ा बीच में धीमा कर लीजिए। ये देखिए धीरे धीरे करके किस तरीके से घी बन के तैयार हो गया है। अब मैं गैस का आंच बंद कर दूंगी और मैं आप लोगों को देखिए चला के दिखा रही हूँ। नीचे देखिए ज़रा भी नहीं लगा है, बिल्कुल घी बन के तैयार हो गया है। और इसमें करौनी जो होता है बिल्कुल ज़रा सा निकलता है, तो घी बन के तैयार हो गया। अब मैं इसे छान ले रही हूँ। ये देखिए मैं घी छान ली हूँ। और ये जो करौनी निकलता है इसका आप लोग जो है आटे में भर के पराठा भी बना सकती हैं। तो देखिए हर एक चीज़ का किस तरीके से यूज हो गया। चलिए इसका पराठा मैं अपने किसी दूसरे ब्लॉग में आपको बनाकर दिखाऊंगी। तो मेरा ये ब्लॉग आप लोगों को कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और कितने आसान तरीके से घी बनके तैयार हुआ, आप लोग भी अपने घर इसी तरीके से घी बनाइए। तो चलिए मैं फिर अगले ब्लॉग में आपसे मिलती हूँ, तब तक के लिए बाय बाय।